tau 4 best laptop for students के लिए तो भी अगर आप कोई भी विदियो एटिंग करना जाते हो जाए जाए अगर आपने वीडियो एटिंग करना है ये वीडियो मैं आपके लिए करना है सीधा number 4 नम्बो फो की बात करते हैं लेकिन फो की बात करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं भैं मैं आपको जितने भी laptop बता हूँगा वो वीडियो एटिंग के लिए बैस्ट होने वाले आपने 4K भी try करना है आप कर सकते हो अगर आपने gaming करने है high graphic पिए अगर आप gaming करना जाते हो आप normally easily कर सकोगे plus भी अगर आपको office work के लिए चाहिए student हो पढ़ते हो पढ़ते हो आपके लिबी best deal होने वाली अगर आपने offline काम करना है जा classes बरह लगानी है अगर आपने online classes लगाने हैं आपके लिए भी बहुत अगड़े होने वाले हैं प्लस अगर आपने ऐसा creator काम करने ऐसा developer काम करना programming करने हैं, coding करने हैं उसके बाद भाई अगर आपने कोई भी heavy software भी use करना है आप easily normally कर सकोंगे तो बात करते हैं सीदा number 4 की number 4 की बात करें, number 4 पर यार मैंने रखा है MI Notebook Horizon को अगर इस laptop की बात करें सबसे पहले में आपको बता देना चाहता हूँ कि build quality प्लस इसका design वह बहुत जादा इसको suit करता है, plus MI brand है, plus अगर आपका कोई काम ऐसा है कि आपको keyboard पे जादा काम करना पड़ता है आपके लिए बहुत अगड़ा होने वाला है, because आपको trackpad and touchpad यह हुआ है, वो बहुत सही मिल जाता है, plus इसके display quality बहुत अगड़ी है आपको HD plus web camera साथ में free of cost देखने को मिलेगा, जो कि प्लस पर आ जाता है, अगर आपने online classes लगानी है, आपके लिए, plus मैं आपको बता जाता है, अगर आपने video acting करना है, creator काम करना है, जा developer काम करना है, plus अगर आप gaming वारा भी करना जाते हो, आप कर सकते हो, because आपको graphic card की बात करूँ, आपको MX350 2GB graphic card मिल जाता है, 8GB RAM मिल जाते है, I5 10th generation के साथ देखने को मिलगा, तो specification के according देखा जाए, laptop पूरा loaded देखने को मिल जाता है, मैं आपको main specification बता देता हूँ, थोड़ी सी deeply बात कर लेते हैं, वाई, तो यह display की बातों को 40 inch full HD display मिल जाते हैं, जो कि anti-glate display processor की बातों को i5 10th generation के साथ मिलता है, storage की बात करूँ, आपको 8GB RAM मिल जाते हैं, प्रस आपको 512GB SSD देखने को मिल जाते हैं, graphic card की बात करूँ, आपको NVIDIA MX3502GB देखने को मिल जाता है, उप्रेनी जिस्टों की बातों को Windows 10 मिल जाते हैं, बैंटरी की बात करूँ, आपको 10 hours क inventory backup provide कर देता है, price की background को 51,000 के budget में MI notebook horizon देखने को मिल जाता है, तो यहार main specification मैंने आपको बता दिया, MI notebook horizon की, अभी मैं इसके minus point की भी बात कर लेता हूँ, so that's why मैं इसको number 4 पर रखा, इसका minus point सिर्फ ये देखने को मिलता है, कि आपको 8GB RAM तो मिल जाते हैं, लेकिन आपको upgrade क करने का option नहीं मिलता, so that's why मैं इसको number 4 पर रखा, तो आप इस चीज़ को दियान में रखना, कि आपको RAM upgrade करने का option नहीं मिलता, जो कि सच में एक minus point आ जाता है, तो आप देख लेना, अगर आपको ये laptop जो है, वो सही लगता है, आप उसके और जा सकते हो, अगर आपकी कोई requirement है कि आपको 8GB RAM minimum बहुत है यार, अगर आपको इतने ही मतलब सही लगती है, तो आप इसके और जा सकते हो, अगर आपको 8GB RAM नहीं सही, आपको कोई काम ऐसा है कि आपको 16GB RAM चाहिए, अगर आपको 32GB RAM चाहिए, तो आपके लिए ये laptop बिल्कुल भी नहीं बना, इसलिए तो आपको 45,000 के budget में मिल जाता है, 45,000 के budget में आपको specification पूरे loaded मिल जाते है, बहुत अगड़े specification है, मैं आपको बताते है, तो हम सीधी बात करते है हम specification की, तो यह डिस्पले की बातों को 40-inch Full HD Plus display मिल जाती है, जो की IPS panel display, processor की बातों को i5 10th generation के साथ मिलता है, storage की बात करूँ, आ आपको 8GB RAM मिल जाते है, expendable आपको 512GB SSD देखने को मिल जाती है, SSD के benefit की अगर मैं बात करूँ, तो भई SSD का benefit यह होता है, अगर आप टाड़ा अगरा जल्दी transfer करना जाते हो, तो आपके लिए बहुत benefit करेगी as comparison किया जाए, HDD के साथ, HDD की speed बहुत slow होती है, ठीक है, अगर आप 2GB या 3GB की file transfer करते हो, तो इसको यार आदा गंटा 40 मिन ऐसे लगते है, लेकिन SSD में आपको यह चीज़ी नहीं देखने को मिलेगी, जो कि सच में SSD ही लेनी चाहिए, अगर आप टाड़ा ज्यादा transfer करते हो, graphic card की बात करूं, आपको Nvidia G4 MX350 देखने को मिलेगा, वो प्रे specification मैंने आपको बता दिये, Acer Aspire 5 के भी, अगर मैं specification के according देखा जो, तो बहुत ज्यादा सही है, भई आपको 45,000 के budget से लेके 50,000 के budget तक यह laptop देखने को मिल जाते है, तो भई अगर आपने office बर के लिए चाहिए, student हो, पढ़ते हो, पढ़ते हो, अगर programming करने है, coding करने है, को heavy software यूज़ करना है, video editing करना चाहते हो, या gaming करना जाते हो, आप इस पे कर सकते हो, आपको 2GB graphic card मिल जाता है, 8GB RAM मिल जाते है, जिसको आप upgrade कर जाते हो, 16GB तक, अगर आपने video editing करना है, तो भई मैं आपको recommend करना जाता हूँ, आपने 16GB RAM के और minimum चल जाना, उसको upgrade कर लेना, आ अगर आप कुछ भी पूछना जाते हो, comment section में comment कर सकते हो, जो मैं रोजे Instagram पर मैं आपको कर सकते हो, या मैंने link वगरा description box में दिया हूँ है, अभी आगे बात करते है, number two की, तो अभी बात करते है, number two की, लेकिन मैं आपको कहा देना जाता हूँ, number two and number one को, दोनों को मैंने combine कर दिया, because दोनों ही laptop जो वो Acer की आउर से ही आते है, इस budget range में Acer बहुत ज्यादा सही कर रहा है, तो मैं आपको बता देता हूँ, दो laptops के बारे में मैं बात कर रहा हूँ, Acer Aspire 7 की, and मैं बात कर रहा हूँ, Acer Nitro 5 की, सबसे पहले में आपको दोनों के बारे में clear कर देता ह हूँ, भी अगर आपको office work के लिए चाहिए, अगर आपको gaming design नहीं चाहिए, तो Acer Aspire 7 आपके लिए perfect deal हो सकता है, but अगर आपको gaming design चाहिए, अगर आपको gaming design से matter कुछ भी नहीं करता, आपको specification loaded चाहिए, का अगर आपने कोई heavy software use करना है, gaming करना है, video acting करना है, आपके लिए best होने बला, इस सर निट्रोफाइब, पहले मैं कल तो बोली लगा था, आपके लिए best हो सकता है, इस सर निट्रोफाइब, आप जा सकते हो, इस सर निट्रोफाइब के और वो बहुत जाता तगड़ा laptop है, तो अगर आप वो gaming करना जाते हो, मैंने आपको बता दिया, अगर प्रेटरी की बात करूं, आपको 7 hours का बैटरी बैटरी बैकप परवाइड कर देता है, प्राइस की बात करूं, इसका प्राइस आपको 50,000 से लेके 54,000 के बिटर में इस सर इसपायर 7 देखने को मिल जाएगा, तो यहर अब भी बात करते हैं, इस सर नीटरो 5 की तो डिस्प्ले की बातों को 15.6 इंच फ्लेस्टी प्लस IPS पैनल डिस्प्ले मिल जाते हैं, जो की 16 रिफ्रेश्ट के साथ आते हैं, आप वर सासर की बात करूं, इसमें भी आपको AMD Ryzen 5 देखने को मिल जाते हैं, त्री फाइ प्रवाइड कर देता है, प्राइस की बात करूं, आपको 57,000 के बजट में इस सर नीटरो 5 देखने को मिल जाएगा, तो यहर में स्पैस्फिकेशन में आपको दोनों ही लैप्टाप के बता दिये, मुझे पता है, मैंने जो आपको लैप्टाप बताएं, उनका प्राइस ज अगर मतलब अगर आपका बजट पचास हजार से भी कम है, तो अपके लिए बैस्ट डील हो सकता है, इस प्राइज रेंज में इस सर बहुत तगड़ा है, अगर आपका बजट तीस हजार होता ना, तो मैं आपको लिनोवो लैप्टाप के और जाने को कहता था, उतने प्रा करना जाते हो, पढ़ते हो, पढ़ते हो, आफिस बर के लिए चाहिए, प्रोग्रामिंग करना है, कोडिंग करना है, जगर आपने as a creator काम करना है, as a developer काम करना है, जग कोई भी loaded file पर काम करना है, आप सब ही के लिए, जो मैंने आपको laptop बता है, वो बहुत अगड़े होने व झाल, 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